Bandhan bank है मेरे पास, वो टू सेवेंटी एट पर।
ओके, ठीक है, टू सेवेंटी एट पर, ठीक है। तो ये कितने समय के लिए होल्ड कर सकते हैं आप विनोद जी?
मैं कर सकता हूँ दो तीन साल, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं।
ठीक है शर्मिला, पहले तो bandhan bank पर आप सलाह दीजिए। तीन हज़ार शेयर्स दो सौ अठहत्तर के भाव पर लिया, two seventy seven two seventy eight के आसपास है इनकी बाइंग प्राइस, और समय दे सकते हैं स्टॉक को bandhan bank में करीब दो से तीन साल का समय इस स्टॉक में दे सकते हैं। अभी तो फिलहाल इनको नुकसान हो रहा है, बट लॉन्ग टर्म के लिए bandhan bank क्या सही लग रहा है आपको होल्ड करने के लिए, या फिर दूसरे किसी बैंक में स्विच करने की राय देंगे, दूसरे कोई स्टॉक सेक्टर आपको अच्छा लग रहा है?
हाँ, तो जैसे कि आपने कहा कि राय तो यही रहेगी कि दूसरे बैंकिंग स्टॉक में वो शिफ्ट करें, क्योंकि विदाउट डाउट आज अगर एक फेवर्ड सेक्टर है तो वो बैंकिंग है, उस लिहाज से वो स्विच करने का सोच सकते हैं। लेकिन अगर उनको bandhan bank में भी बने रहना है तो भी वो रह सकते हैं, because यहाँ पर हम देख रहे हैं कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर नतीजे और चीजें वहां पर थोड़ी सुधरती हुई, तो यहाँ पर उनका वेट थोड़ा ज्यादा रह सकता है, लेकिन उम्मीद यही है कि यहाँ से उनको ऊपर के लेवल्स देखने को मिले। बट यस, I think कि ये क्योंकि एक ऐसा सेक्टर है जिसमें आपको अपॉर्चुनिटी मिस नहीं करनी है, uh, तो उस लिहाज से वो स्विच करने का भी सोच सकते हैं। I think आप जो दिग्गज बैंक है उनके साथ भी रहे तो भी आपको अच्छी यहाँ से बढ़त मिल सकती है, you know stocks like an S B I और H D F C bank और you know even stocks like that. But yes, I do think कि bandhan bank में चीजें सुधर रही है तो यहाँ पर भी वो बने रह सकते हैं।
ऑल राइट, ठीक है, तो ये राय आपको bandhan bank में दे दी गई है। एक और सवाल इनका आया था प्राइम सिक्योरिटी पे। वैसे तो आ, इसका कंपनी का मार्केट कैप अगर हम देखेंगे तो केवल तीन सौ पंद्रह करोड़ का ही मार्केट कैप है, बट स्नेहा, क्या इस स्टॉक को आप ट्रैक करती है? प्राइम सिक्योरिटीज़ को एक सौ पाँच के लेवल पर इन्होंने लिया हुआ था, आ, उससे हल्का नीचे, इनके बाइंग प्राइस से थोड़ा नीचे इस वक्त स्टॉक का कारोबार कर रहा है। सजेस्ट करिए क्या करें प्राइम सिक्योरिटीज़ में?
अगर आप ये काउंटर देखें तो काफी रेंज में ट्रेड कर रहा है। इनफैक्ट काफी समय से ये रेंज में ट्रेड कर रहा है। अपसाइड में one twenty seven thirty one thirty ये जोन और नीचे में अगर आप देखें तो अराउंड एटी फाइव से नाइन्टी के जोन के आसपास एक सपोर्ट जोन है। तो ये एक रेंज है। तो I think जब तक इस रेंज में ही ट्रेड कर रहा है, इसमें कोई व्यू में चेंजेस नहीं आएंगे। अगर नीचे में अगर आपको जब तक ये एटलीस्ट एटी फाइव को रिस्पेक्ट कर रहा है, आप होल्ड कर सकते हैं। अपसाइड में जब भी ये क्रॉस होता है one thirty, one thirty one ये जोन, तब इसमें एक अच्छी मूव आ सकती है। तो अभी के लिए वेट एंड वॉच कर सकते हैं, आप होल्ड कर सकते हैं with stop loss of ninety eighty five.
ठीक है, पचासी पिचासी रुपए के स्टॉप लॉस के साथ प्राइम सिक्योरिटीज को होल्ड करने की सलाह है।